हेलो क्लास थर्ड स्टुडेंट, सोसल लेशन 4, वीडियो पार्ट नवर 3 में हम वर्ड मीनिंग, करेक्ट ओप्शन, कैपिटल सीटी, ट्रू फॉल्स, मैचिंग और कोश्चन अंसर कंप्लीट करेंगे, चले स्टार्ट करते हैं, वर्ड मीनिंग से, कॉंटिनेंट, महादीब, इंडिपेंडेंट, स्व तंत्र, रिपब्लीक, गड़तंत्र, गोर्मेन्ट सरकार, वेल्फिर मिन्स कल्यार, शेंट्र गोर्मेन्ट, कैंग सरकार, स्टे गॉर्मेंट राज सरकार, नाइबर्वस परोसी कुल्चर मिन्स संस्कृति, हैरिटेज मिन्स वीधासर पॉलिटिकल मिन्स राज निति, दिविज्न मिन्स वीभाजन स्टेट मिन्स राज, यूनियन टेरिटरिम जिन्स केंटराव सासी प्रदेश कैप्टन मिन्स राजधानी पार्लेमेंट हाउस मिन्स संसर्थ भवन अब ये तिक दे करेक्ट ऑप्शन जिसको आप अपने बुक में फिल करिएगा फर्स्ट है इंडिया इस 비 цен इंडिया इस लोकेटद इन लोकेटड इन इन शौटन पार्ट अप्स सठय्सक्राफ्ट आपिसें अश्टेलिया और अंट्राफ्टीका तो हमारा इंडिया काहां काहां लोकेटड एस साओन पार्ट अडिय राइट है second is some parts of India are directly administered by the union territory, state government और central government तो यहाँ पर मेरा option number third जो है right है तो हम लोग यहाँ क्या फिल करेंगे central government third is the capital of Chandigarh is option Punjab, Haryana and Chandigarh तो Chandigarh की राजधानी क्या है हरियाना तो हम क्या फिल करेंगे हरियाना option number second fourth blanks is the national capital territory of our country तो बंगलूरू, second है Delhi, third है Pune तो हमारा option second है Delhi, तो हम क्या फिल करेंगे Delhi, fifth blanks is the largest state of India first option राजस्थान, second गोवा, third है उत्तरप्रदीश, तो सबसे बड़ा state क्या है राजस्थान राइट दे नेम आप भी है, राइट दे नेम आप दे इस्टेट फॉर दा गिवन कैप्टल चन्नाई, चन्नाई की राजस्थानिक, कमिलनाडू, पत्ना, बिहार, बुंबई, महरास्थ, गंग्टोक, सिकी, पैंगलूरू, करनाटका उसके बाद है राइट, ट्रू और फाल्स, फर्स है, इंडिया इस डिवाइड इन्टू 28 इस्टेट और 9 यूनियन टेरिटरीज, तो ये ट्रू, ये सही है, सेकेंड है, गोवा इस दे लार्जेस्ट इस्टेट इन इंडिया, तो सबसे बड़ा इस्टेट, सबसे लार्ज फाल्स, क्योंकि यूनियन टेरिटरीचा भी अपना एक कैपिल होता है, तो ये क्या हो जागा, ये फाल्स हो जाएगा फोरे, इंडिया बिकाम एन इंडिपेंडेंट कन्टिरी ओन 26 जन्वरी 1947 यह भी फाल्स है क्योंकि इंडिपेंडेंट कभ गुआ था स्वतंत्र कभ गुआ था 15 अगर्ष पटना इसे यूनियन टेरिट्री तो यह भी रॉंग है क्योंकि पटना यूनियन टेरिट्री नहीं है यह एक है यह एक स्टेट है मैस्ट फॉल्विंग असम फर्स्ट है असम चंडिगर्ड उत्राखंड जमू एंड कास्मी राजिस्तान इधर ए है देरादून बी स्री नगर सी जैपूर दी दीशपूर यी राइपूर तो असम असम का कैपिटल दीशपूर तो फर्स्ट को हम डी से मैच कराएंगे सेकेंड है चतिसगर्ड चतिसगर्ड का कैपिटल ए राइपूर उत्राखंड थर्ड नमबर पर उत्राखंड उत्राखंड का कैपिटल ए देरादून तो थ्री को हम एंड से मैच कराएंगे फोर है जम अगर तो इस 4 को हम 20 मैच कराएंगे 5 नमर पर राजस्थान इसको हम सी जयपूर से मैच कराएंगे अब इसके वाज़ाएं अंसर दा फॉल्विंग गॉश्चिन देखिए दो ए इंडिया इसलाओ शरण फारक्ट अ कुष aquellos इससेंट का यarı और बड़िद जाओ में लुकेटव दारें यहाओ of the country. Third question is differentiate between a state and a union territory. देखें, state क्या होते हैं? State are the large political division of India. Each state has a large city as its capital city. Union territory Union territories are a small political division of India next question is name the seven union territories territories of India along with their capital seven union territories are Andaman and Nicobar Island capital Port Blair Lakshadweep capital Kaurati Puducherry capital Puducherry Daman and Dew capital Daman Dadar and Nagarheveli capital Silvasa Chandigarh capital Chandigarh Delhi capital New Delhi last question is write the neighboring country of India भारत के पड़ोसी देश अंसर है भारत के पड़ोसी देश देखे कौन कौन से है neighboring country of India और पाकिस्तान बंगला देश नेपाल स्री लंका बर्मा भूटान एंड चाइन ये आपका लेसन पोर कंप्लीट हो गया इसका आप अपनी कॉपी पर भी कंप्लीट कर लीजीगा सकती हुआ